नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo education services private limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ softamo के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। हर बार की तरह इस बार भी कुछ अलग विषय, अलग टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होने जा रहे हैं। आज का हमारा यहाँ पे जो विषय है वो है Philippines मेडिकल एजुकेशन सिस्टम के बारे में है और Philippines की कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड करने के लिए ट्राई करेंगे आपसे। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले मेरा निवेदन है आप सबसे कि अगर ये चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब ज़रूर से कर ले ताकि आने वाले जो वीडियो है उसके बेनिफिट आपको मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, बात शुरू करते हैं Philippines के मेडिकल एजुकेशन सिस्टम के बारे में। सबसे पहले हम लोग जानेंगे Philippines कंट्री के बारे में। Philippines की अगर हम लोग तो करीबन 7641 यानी कि 7641 जितने छोटे छोटे टापुओं का बना हुआ एक देश है ये। पश्चिम पैसिफिक महासागर में आया हुआ है। उत्तर से दक्षिण की ओर अगर हम लोग बात करेंगे तो तीन पार्ट में उसको डिवाइड किया गया है। तीन पार्ट के अंदर एक ल्यूजन, एक विजास और एक मिंडाना, ये तीन पार्ट में उसको डिवाइड किया गया है। अगर बॉर्डर की हम लोग बात करेंगे तो चारों ओर दरिया से घिरा हुआ है। अगर पश्चिम में बात करेंगे तो साउथ चाइना से सी है, उससे घिरा हुआ है। पूर्व में Philippines समुद्र है। दक्षिण पश्चिम की अगर बात करेंगे तो सेलेब्स सी है, उससे घिरा हुआ है। उत्तर में ताइवान है, पूर्व में जापान एंड पलाऊ है, दक्षिण के अंदर इंडोनेशिया से घिरा हुआ है। दक्षिण पश्चिम में बात करेंगे तो मलेशिया एंड ब्रुनेई से घिरा हुआ है। पश्चिम में वियतनाम से घिरा हुआ है और उत्तर के अंदर पश्चिम उत्तर पश्चिम के अंदर चाइना से घिरा हुआ है। मीन्स चारों अगर हम लोग बात करेंगे तो नॉर्मली दरिए से ही घिरा हुआ है ये कंट्री, कहीं पे भी लैंड से कनेक्टेड नहीं है। Philippines के कैपिटल की अगर हम लोग बात करेंगे तो मनीला जो सिटी है वो Philippines का कैपिटल है। क्षेत्रफल की बात करेंगे यानी कि Geography की, तो करीबन तीन लाख स्क्वायर किलोमीटर जितना क्षेत्रफल है उसका कंट्री का। इसके अलावा अगर हम लोग बात करेंगे तो करीबन thirty six thousand two hundred eighty nine kilometres का कोस्टल लाइन है वहाँ पे, जो कि पूरे विश्व में फिफ्थ लार्जेस्ट कोस्टल लाइन है। पॉपुलेशन की बात करेंगे तो करीबन 109 मिलियन जितना पॉपुलेशन है अभी तक 2020 तक जो आंकड़ा है उसके हिसाब से। और एशिया के अंदर आठवें क्रम पे आता है सबसे ज़्यादा बस्ती वाले देश के अंदर, और पूरे वर्ल्ड के अंदर करीबन थर्टीन नंबर के रैंक पे आता है सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन के बारे में। Philippines की अगर लैंग्वेज की बात करेंगे तो जो एक दो लैंग्वेज है, एक फिलिपिनो लैंग्वेज है जो कि इंग्लिश से थोड़ी मिली जुली लैंग्वेज है और दूसरा इंग्लिश है। ये दो मेन वहाँ पे भाषाएं मानी जाती है। कंट्री के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो 300 साल तक करीबन स्पेनिश साम्राज्य था वहाँ पे Philippines के अंदर। अठारह सौ छियानवे के अंदर Philippines क्रांति की वहाँ पे शुरुआत हुई और उसके बाद Philippines एक आज़ाद देश बना था, लेकिन वो आज़ादी ज़्यादा देर तक टिकी नहीं थी। उसके बाद यूएस ने उसके ऊपर रूल किया और यूएस से फिर बाद में 1946 को उसको आज़ादी प्राप्त हुई। उसके बाद एक अलग कंट्री के रूप में वो उभर के आया है।
कंट्री की अगर बात करेंगे तो एक धर्मनिरपेक्ष कंट्री बोल सकते हैं इसको। हर एक धर्म को यहाँ पे रिस्पेक्ट दिया जाता है। वहाँ पे आपको ज़्यादातर क्रिश्चियन लोग मिलेंगे, यानी कि करीबन 80 परसेंट जितने क्रिश्चियन है वहाँ पे। करीबन 18 परसेंट के आसपास जो है वहाँ पे मुस्लिम आबादी है और बाकी के जो धर्म है वो तो करीबन दो परसेंट के अंदर आते हैं। ज़्यादातर यूएस में या गल्फ़ कंट्री के अंदर और वहाँ पे जो जो नर्सिंग स्टाफ जो रहता है वो ज़्यादातर Philippines से बिलोंग करता है। यानी कि करीबन सेवेंटी परसेंट जो नर्सिंग स्नातक रहते हैं, जो नर्सिंग ग्रेजुएट है, वो फॉरेन कंट्री में सेटल हो जाते हैं वहाँ पे। आज की डेट में करीबन टेन मिलियन से ज़्यादा जो है नर्सिंग स्टाफ वाले जो Philippines से पढ़ाई कंप्लीट किए हुए वो फॉरेन में सेटल है। दूसरी एक बात थोड़ी आश्चर्य देगी आपको कि पूरे वर्ल्ड के अंदर second biggest geothermal energy producer है Philippines. यूएस के बाद उसका सेकंड नंबर आता है और 18 परसेंट इलेक्ट्रिसिटी नीड जो रहती है वो जियोथर्मल से वो लोग पैदा करते हैं वहाँ पे। उसके बाद अगर बात करेंगे तो सेकंड लार्जेस्ट जो है वो गोल्ड का खजाना है वहाँ पे साउथ अफ्रीका के बाद। और कॉपर के अंदर बात करेंगे तो कॉपर में नंबर वन पे पोजीशन है उसके आज की डेट में। और उसके अलावा भी दूसरी बात करेंगे बिजनेस के अंदर जो नए तरीके से जो उभर के आ रहा है Philippines, आज की डेट में इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट के मैन्युफैक्चरर में Philippines ऊपर आ रहा है धीरे धीरे। प्लस बीपीओ कॉल सेंटर के अंदर भी Philippines का नाम धीरे धीरे ऊपर आ रहा है, क्योंकि वहाँ पे इंग्लिश का यूज़ जो है वो कंपेरेटिवली अदर कंट्री पूरे एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। तो जो फाइनेंशियल जो सोर्सेज है Philippines में काफ़ी सारे नए नए पैदा हो रहे हैं आए दिन। एटमॉस्फेयर के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पे नॉर्मली जैसे दरिए से घिरा हुआ है तो वहाँ पे आपको इंडिया जैसा इक्वल थोड़ा टेम्परेचर वहाँ पे फील करने को मिलेगा। दरिया से घिरा हुआ है तो थोड़ा वहाँ पे ह्यूमिडिटी लेवल ज़्यादा रहता है, पर टेम्परेचर जो रहता है ऑन एवरेज पूरे साल भर करीबन 25 से 26 डिग्री के बीच में रहता है। Philippines के अगर करेंसी की बात करेंगे तो फिलीपीन पैसो है, जिसकी वैल्यू आज की डेट में करीबन करीबन one rupees and fifty one पैसे के आसपास है। यानी कि इंडिया का एक डेढ़ रुपया के आसपास वैल्यू Philippines के वन पैसों के बराबर होती है। अगर इसके बाद हम लोग अगर बात करेंगे मेडिकल एजुकेशन सिस्टम के बारे में, तो जो पैटर्न ऑफ एजुकेशन वो यूएस गवर्नमेंट की एजुकेशन सिस्टम वहाँ पे फॉलो होती है। And according to the US US government norms Philippines के अंदर डायरेक्टली MBBS पॉसिबल नहीं है वहाँ पे। रीज़न क्या है कि इंडिया के अंदर ten plus two equal to HSC माना जाता है, लेकिन as per as US government norms Philippine के अंदर ten plus four is equal to HSC माना जाता है। यानी कि जो दो साल का जो रिमेनिंग पार्ट रहता है वो आपको बीएस के कोर्स के रूप में कंप्लीट करना पड़ेगा। और बीएस कंप्लीट करने के बाद, बीएस यानी कि basic science, basic science complete करने के बाद आपको वहाँ पे एक एग्जाम रहती है जिसका नाम है एनमेट।
एनमैट के बारे में कई लोग आपको गुमराह करने को ट्राई करेंगे कि एनमैट आप क्वालिफाइड नहीं कर सकते हो या कर सकते हो, ये सब चीज़ें गलत है। सी, एजुकेशन सिस्टम का जो पार्ट है उसको रिस्पेक्ट देना आपको ज़रूरी है। किसी भी कंट्री के अंदर कोई एग्ज़ाम पैटर्न है या उसकी एजुकेशन सिस्टम है, उसको अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो वो कंट्री में जाने का कोई मीनिंग नहीं है। तो एनमैट की जो एग्ज़ाम है उसका नाम है नेशनल मेडिकल एडमिशन टेस्ट, जो आपको क्वालिफाइड करना पड़ता है। हर एक यूनिवर्सिटी का डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया रहता है and according to that you will get admission in MD course. MD course जो रहता है वो चार साल का रहता है। तो ये एक पैटर्न है Philippines के अंदर, यानी कि अगर MBBS कोर्स की बात करेंगे तो करीबन 5.8 ईयर्स यानी कि छः साल का कोर्स हो जाता है वहाँ पे। आज के दिन में Philippines के अंदर करीबन मोर देन ट्वेंटी यूनिवर्सिटीज़ वहाँ पे आई हुई है जो कि मेडिकल की एजुकेशन प्रोवाइड करती है, और जिसमें से अधिक यूनिवर्सिटीज़ जो है, ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ वो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे। एजुकेशन बजट की बात करेंगे तो करीबन करीबन 20 लाख से लेकर शुरू होके 45 लाख तक जाने वाली यूनिवर्सिटीज़ वहाँ पे आपके लिए अवेलेबल है, डिपेंड ऑन योर सिलेक्शन. तो ये एक पार्ट है फिलिपीन एजुकेशन सिस्टम का। एजुकेशन के जो प्लस पॉइंट है उसकी अगर बात करेंगे तो सबसे पहला प्लस पॉइंट है ज़्यादातर पॉपुलेशन इंग्लिश का यूज़ करती है, यानी कि दूसरी कोई लैंग्वेज वहाँ पे आपको सीखनी आवश्यक नहीं है for the communication with the local patient. जो बीमारी के जो सिम्टम्स है या सिमिलर बीमारीज जो इंडिया के अंदर पाई जाती है, वही सिमिलर बीमारी आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी because of the similar atmosphere. So एक दूसरा ये प्लस पॉइंट हो जाता है। दूसरा, पॉपुलेशन ज़्यादा है, पेशेंट फ्लो भी आपको वहाँ पे ज़्यादा मिलेगा और इसी वजह से वहाँ पे आपको प्रैक्टिकल एक्सपोजर जो मिलेगा वो compare to the other country अच्छा मिलेगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको शायद पसंद आया होगा। कुछ भी आपको इसके अलावा कुछ जानकारी चाहिए, कुछ क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर आप कमेंट कर सकते हो। और दूसरा कोई भी क्वेश्चन है आपको हमारी वेबसाइट के चैट सेक्शन पे जाके चैट पे भी आप बात कर सकते हो हमारे एग्जीक्यूटिव से। उसके अलावा जो दिए गए नंबर है वहाँ पे आप कॉल करके जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आप कलेक्ट कर सकते हो। और ज़्यादातर कुछ आपको दिक्कत लग रही है तो आपको मेल करना है तो मेल भी कर सकते हो आप। दूसरा, हमने इस बार से एक इनिशिएटिव लिया हुआ है जिसके अकॉर्डिंग नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन के अंदर आपको एक गूगल फॉर्म का लिंक मिलेगा। तो मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं, आपको माइंड में कोई भी कंट्री का, कोई भी यूनिवर्सिटी का जो भी क्वेश्चन हो उसके बारे में थोड़ा रिसर्च करें और उसके बाद ये फॉर्म फिलअप करें, ताकि हमको थोड़ा ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा आपको मदद करने के लिए और आपका जो क्वेश्चन है वो भी आप प्रॉपर तरीके से हमारे सामने पेश कर पाएंगे और उसका बेटर आंसर हम लोग देने के लिए आपको प्रयत्न करेंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। फिर से मेरा रिक्वेस्ट है आप सबसे कि अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब सबसे पहले ज़रूर से करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से करें और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, टेक केयर।